हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? अगर आप यूपी में Board Exam देने जा रहे हैं तो हम आपको कुछ बातें बताएंगे जिन बातों का आपको विशेषकर ध्यान रखना है और आपको एग्ज़ाम में कौन सी चीज़ें ले जानी है जिससे कि आपको वहाँ एग्ज़ाम सेंटर पर जाकर आपको दिक्कत ना हो। बहुत से बच्चे गलती कर देते हैं और फिर फ़ोन करते हैं कि अपने घर में कि पापा ये रह गया वो रह गया, फिर उसे लाया जाता, तब तक देर हो चुकी होती है। तो हम आपको बताएंगे कि आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है जिससे कि आपको Board Exam में कोई भी सेंटर पर जब आप जाएं तो आपको कोई भी तकलीफ़ ना हो। तो सबसे पहले आप अगर किसी भी कोई भी आपका जिस वाहन से आप जाना चाहते हैं उसको शाम को चेक कर लें कि कहीं वो पंचर तो नहीं है, हवा कम तो नहीं है, उसको पूरी तरीके से जांच लें, ताकि क्योंकि सुबह जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो आपका जो दुकानें होंगी वो सुबह खुली नहीं होंगी और आपको कहीं ना कहीं आपको दिक्कत होगी। तो आप अपने वाहन को ज़रूर चेक कर लें शाम को कि कहीं पंचर तो नहीं है। उसके बाद अगर आप Board Exam देने जा रहे हैं तो जो आप बॉक्स ले जाते हैं तो बॉक्स पे कई बॉक्स होते हैं जिन पर जैसे मैथ के जो होते हैं फार्मूले वगैरह लिखे थे, तो वो बॉक्स लेकर आप ना जाएं। एक सिंपल बॉक्स लेकर जाएं, पॉलीथीन जिसमें आर पार दिखाई देता हो। और अगर आप स्केल यानी कि पटरी अगर ले जाते हैं तो लोहे वाली पटरी ना ले जाएं, ठीक है, लोहे वाली पटरी ना ले जाएं क्योंकि वहाँ वो लोहे वाली पटरी आपसे बाहर निकलवा देंगे। और अगर आप कई एग्ज़ाम सेंटरों में जैसे आप बेल्ट लगाकर जाते हैं और जूते, ये आपसे उतरवा दिए जाते हैं। हर जगह नहीं होता लेकिन कुछ एग्ज़ाम सेंटरों में ऐसा होता है कि आपसे बेल्ट और जूते उतरवा दिए जाते हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और जो मेन चीज़ है जो आपको एग्ज़ाम में ले जानी है वो चीज़ें हैं कि आपके पास जो आप का जो प्रवेश पत्र है उसकी आप दो फोटोकॉपी ज़रूर करवा के रख लें, ठीक है। कई बार क्या होता है कि आप Board Exam देने जा रहे हैं, आपका बॉक्स रास्ते में गिर जाता है तो उसमें प्रवेश पत्र होता है और आपका प्रवेश पत्र खो जाता है, तो आप इस स्थिति में क्या करेंगे? तो इस स्थिति में आपकी जो फ़ोटोकॉपी होती है वो फ़ोटोकॉपी आपकी मान्य होगी, आप फ़ोटोकॉपी को दिखाकर आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें कि आप अपने जो आपका प्रवेश पत्र है उसकी फ़ोटोकॉपी ज़रूर करवा के रखें। और अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आप अपना ओरिजिनल आधार कार्ड लेकर ज़रूर जाएं, एक आइडेंटिटी कार्ड ज़रूर लेकर जाएं, जैसे कि आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड जो भी बना हो, आधार कार्ड बना होगा आप सभी का, तो आप लोग अपना आधार कार्ड ज़रूर ले जाएं। और प्रवेश पत्र तो आपको ले जाना ही, हमने आपको बता दिया कि आप प्रवेश पत्र की फ़ोटो कॉपी ज़रूर करवा के रख लें। उसके बाद आपको पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो ज़रूर ले जानी है, पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो आप ज़रूर ले जाएं। और हो सके तो आप थोड़े बहुत कम से कम तीन चार सौ रुपये लेकर भी चले जाएं, क्योंकि अगर आपातकालीन कोई आपको ज़रूरत पड़ती है किसी चीज़ की तो वहाँ आप उस चीज़ को ख़रीद सकते हैं। ठीक है, तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे कि अपना आधार कार्ड, प्रवेश पत्र, प्रवेश पत्र की फ़ोटो कॉपी दो, फ़ोटो पासपोर्ट साइज फ़ोटो आप लेकर जाएंगे। ठीक है, और जो स्केल या बॉक्स जो भी आप लेकर जाएं उनको वो मतलब आपके पारदर्शी हो, मतलब इधर से उधर दिखाई देता हो, उस पर कुछ भी लिखा ना हो। पैड आप ले जा भी सकते हैं, नहीं भी वैसे ना ले जाइएगा क्योंकि एग्ज़ाम सेंटरों में पैड आपसे बाहर रखवा दिया जाता है। लेकिन कई एग्ज़ाम सेंटरों पर आपके जो सीटें होती हैं वो सीटें सही नहीं होती हैं, तो वहाँ पे अलाउ कर दिया जाता है आपका पैड। ठीक है, तो आप इन बातों का ध्यान रखेंगे। और अगर आपको ये इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।